नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। क्या कोई इंसान सैकड़ों सालों तक जीवित रह सकता है? बिना अन्न के कोई भी जी सकता है क्या? अगर आप devraha baba के बारे में नहीं जानते तो ऐसे सवाल आपके जहन में जरूर आएंगे, लेकिन इस संत के बारे में जानने के बाद शायद आपको यकीन हो जाएगा कि भारत के rishi मुनियों ने तप तपस्या एवं योग से दीर्घायु जीवन व्यतीत किया था। पूर्वांचल की धरती पर सैकड़ों सालों तक तपस्या करने वाले devraha baba भी इन्हीं में से एक थे। देश ही नहीं विदेशों के वैज्ञानिकों ने भी उनकी उम्र की तस्दीक की थी। गोरखपुर मंडल के देवरिया जनपद के सलेमपुर के पास मैल नाम की एक जगह है। मैल के पास देवर नाम का एक स्थान है। बाबा यहीं पर अचानक प्रकट हुए थे। सरयू नदी के बीच में मचान बनाकर रहने लगे थे। धीरे धीरे बाबा की ख्याति devraha baba के रूप में बढ़ती गई। काफी वर्षों तक रहने के बाद devraha baba वृंदावन पहुंच गए। वहां यमुना नदी में मचान बनाकर रहने लगे थे। उनका जन्म कब हुआ, कैसे हुआ, इसकी जानकारी किसी के पास नहीं है। योगिनी एकादशी के दिन यानी कि मंगलवार को उन्नीस जून उन्नीस सौ नब्बे को devraha baba ने अपनी इच्छा से शरीर त्याग दिया। उनकी आयु के बारे में तरह तरह के कयास लगाए जाते हैं। कोई उन्हें नौ सौ साल का बताता है तो कोई पाँच सौ साल का। हालांकि बाबा ने स्वयं अपने मुख से कभी अपनी आयु या शक्तियों का जिक्र नहीं किया। भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने भी उनकी आयु का दावा किया था। बताया जाता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कहते थे कि वे जब छोटे थे तब वे अपने पिताजी के साथ devraha baba के पास गए थे। तब भी बाबा काफी बूढ़े दिखाई देते थे। इससे हमें साफ पता चलता है कि बाबा की उम्र बहुत ज्यादा थी। devraha baba बारह फीट ऊंची मचान बनाकर नदी में रहते थे। वह केवल स्नान करने के लिए नीचे उतरते थे। बाबा के दर्शन के लिए हर रोज हजारों लोग आया करते थे। वह अपने पास आने वाले हर भक्त को प्रसाद जरूर देते थे। प्रेम से मिलने और बात करने के बाद बाबा अपना हाथ मचान पर रखते थे। अचानक उनके हाथ में कोई फल, मेवा या कोई खाद्य पदार्थ आ जाता था। फिर वो उसे प्रसाद के रूप में अपने भक्तों को देते थे। बाबा के भक्तों के लिए यह कौतूहल का विषय होता था कि आखिर बाबा के पास ये सब आया कैसे। हालांकि बाबा ने पूरा जीवन अन्न नहीं खाया, दूध और शहद पीकर जीवन गुजार दिया। उन्हें श्रीफल का रस बहुत पसंद था। बाबा जहाँ अपनी मचान बनाते थे उसके आसपास तमाम पेड़ पौधे थे। उसमें बबूल भी था, लेकिन उस बबूल के पेड़ पर एक भी कांटा नहीं था। लोग ये भी बताते हैं कि ये बबूल का पेड़ खुशबूदार था। devraha baba महर्षि पतंजलि के अष्टांग योग में पारंगत थे। इसके अलावा खेचरी मुद्रा में उनको सिद्धि थी। खेचरी मुद्रा की वजह से वह कहीं भी चले जाते थे। नदी के अंदर तीस मिनट तक बिना सांस लिए रह पाते थे। बाबा जानवरों की भाषा भलीभांति जानते थे। खतरनाक से खतरनाक जानवर उनके सामने आते ही काबू में आ जाते थे। बताया जाता है कि बाबा पानी पर भी चल सकते थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी जब बाबा के दर्शन को आने वाले थे, बाबा वृंदावन में डेरा डाले हुए थे। प्रधानमंत्री की सुरक्षा के लिए पहले से ही भारी मात्रा में पुलिस पहुंच गई। सुरक्षा के दृष्टिकोण से सुरक्षा बलों ने एक पेड़ काटने को चाहा तो बाबा ने मना कर दिया। बाबा ने पुलिस अफसर को बुलाया और पूछा कि पेड़ क्यों काटना चाहते हो? अफसर ने कहा, प्रधानमंत्री की सुरक्षा के लिए ये जरूरी है। बाबा बोले, तुम यहाँ अपने साहब को लाओगे, प्रशंसा पाओगे, लेकिन इसका दंड तो बेचारे पेड़ को भुगतना पड़ेगा। वह मुझसे इसके बारे में जरूर पूछेगा तो मैं उसे क्या जवाब दूंगा। उन्होंने साफ कह दिया कि ये पेड़ नहीं काटा जाएगा। अगर प्रधानमंत्री आना चाहता है तो आए, नहीं तो ना आए। अफसरों ने अपनी मजबूरी बताई और इसलिए इस पेड़ को काटा ही जाएगा और फिर पूरा पेड़ तो नहीं कटना है, इसकी एक टहनी काटी जानी है। मगर बाबा जरा भी राजी नहीं हुए। उन्होंने कहा कि ये पेड़ होगा तुम्हारी निगाह में, मेरा तो ये सबसे पुराना साथी है, दिन रात मुझसे बात करता है, ये पेड़ नहीं कट सकता। इस घटनाक्रम से बाकी अफसरों की दुविधा बढ़ती जा रही थी। आखिर बाबा ने उन्हें तसल्ली दी और कहा, घबराओ मत, अब मैं तुम्हारे पी एम का कार्यक्रम ही कैंसिल कर देता हूँ। और आश्चर्य की बात है कि दो घंटे बाद पी एम का कार्यक्रम रद्द हो गया। हालांकि इस चमत्कार को देखते हुए कुछ समय बाद प्रधानमंत्री राजीव गांधी बाबा से मिलने आए। devraha baba अपने भक्तों को उनके सर पर पैर रखकर उन्हें आशीर्वाद देते थे। उन्होंने राजीव गांधी के सर पर पैर रखकर उनको आशीर्वाद दिया। devraha baba के भक्तों में देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, सरदार बूटा सिंह, नारायण दत्त तिवारी ऐसे कई नाम शामिल हैं। कांग्रेस के हाथ के पंजे का चुनाव चिन्ह भी बाबा की देन है। देश में आपातकाल के बाद हुए चुनाव में जब इंदिरा गांधी हार गई तो वह भी devraha baba के दर्शन लेने गई थी। आमतौर पर पैर से आशीर्वाद देने वाले devraha baba ने अपने हाथ के पंजे से उन्हें आशीर्वाद दिया। कहा जाता है कि वहां से वापस आने के बाद इंदिरा ने कांग्रेस का चुनाव चिन्ह हाथ का पंजा निर्धारित किया। इसके बाद उन्नीस सौ अस्सी में इंदिरा के नेतृत्व में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने प्रचंड बहुमत हासिल किया और वह देश की प्रधानमंत्री बनी। तो दोस्तों, devraha baba के इस चमत्कार के बारे में क्या आप जानते थे? अगर हाँ तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। ओम नमः शिवाय।